नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे paneer lababdar. इसे आप रेस्टोरेंट में तो खाते ही हैं, आज इसे हम घर पर बनाएँगे। इसे आप किसी भी खास अवसर पर बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए paneer lababdar बनाना शुरू करते हैं। लबाबदार बनाने के लिए सबसे पहले इसकी ग्रेवी हम बनाएँगे। तो इसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, उसे मैंने रफली काट लिया है। तो रफली काटना है, मोटा मोटा ही काटना है। यहाँ पे मैंने दो प्याज को काट लिया। अब इसके लिए मैंने चार टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, इसे भी हम रफली काट लेंगे मोटे मोटे टुकड़ों में। ये देखिए, एक टम, हाफ टमाटर से दो टुकड़ा कर रही हूँ मैं। टमाटर को मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में काटा है रफली। यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिए थे, उसे मैंने रफली काट लिया। ये देखिए, टमाटर भी कट चुके हैं, प्याज भी कट चुका है। यहाँ पे मैंने लहसुन की आठ नौ कलियाँ ली हैं, इसे मैंने अच्छे छील लिया है। यहाँ पे मैं आठ नौ काजू के टुकड़े ले ले रही हूँ। तो एक टमाटर पे दो काजू के टुकड़े लेने हैं और यहाँ पे मैं कुछ मसाले ले रही हूँ। यहाँ पे तो एक तेज़ पत्ता लिया, एक छोटी इलायची, दो लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च और अदरक के टुकड़े मैंने काट लिए हैं। तो एक कढ़ाई में मैं यहाँ पे मूंगफली का तेल का यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो देसी घी, बटर या नॉर्मल ऑयल में बना सकते हैं। तो इसमें हमने जो मसाले लिए थे खड़े वो डाल दिया मैंने। यहाँ पे मैं लहसुन और अदरक को भी सबसे पहले डाल दिया मैंने। तो जो चीज़ देर में पकेगी उसे पहले डालना है, तो अदरक देर में पकता है तो मैंने पहले डाला यहाँ पे। अब उसके बाद यहाँ पे मैं प्याज डाल रही हूँ। तो इसे ज़्यादा भूनना नहीं है, ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा ही इसे हम पकाएंगे जिससे हमारे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो प्याज थोड़ा सा ट्रांसलेट हो चुका है। अब इसमें मैंने काजू के टुकड़ों को डाल दिया है। थोड़ा सा इसे हम मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हमने जो टमाटर काट के रखे थे वो डालेंगे इसमें और अच्छे से इसे हम मिलाएंगे।
तो दोस्तों, इस तरह से एक बार आप paneer lababdar बना कर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनेगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का। तो यहाँ पे मैंने दो सूखी लाल मिर्च डाला यहाँ पे मैंने, और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला। आप चाहें तो देगी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं नॉर्मल ला, लाल मिर्च का यूज कर रही हूँ। यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा ग्रेवी का। तो इन सब मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिलाना है मसालों को। अब इसमें मैं यहाँ पे थोड़ा धनिया के डंडी डाल रही हूँ थोड़ी सी, और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे हम मिलाएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा और पानी डालेंगे और इसे ढक कर पकने देंगे। तब तक हम यहाँ पे पनीर को काट लेते हैं। तो पनीर, ये घर का पनीर है, मैंने घर पे ही फाड़ा है विनेगर डालकर, बिल्कुल ताज़ा पनीर है। इससे बहुत ही अच्छा, इससे बहुत ही अच्छी सब्जी बनेगी। तो ये देखिए पनीर को मैंने क्यूब्स में काट लिया है। देखिए आप चाहे, अब अगर आपके पास शिमला मिर्च है तो शिमला मिर्च को भी आप ऐसे क्यूब्स में काट सकते हैं। बट यहाँ पे मैं शिमला मिर्च नहीं डाल रही हूँ, मेरे पास शिमला मिर्च अभी नहीं है, तो मैं प्याज डाल रही हूँ। तो दो प्याज को मैंने काट लिया ऐसे, और काटने के बाद उसके टुकड़ों को हम ऐसे एक एक करके निकाल लेंगे। अब उसे हम एक बॉल में डालेंगे। इसे अब हम थोड़ा मैरिनेट करेंगे। तो इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूंगी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसे हम अब अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे, मिक्स करेंगे। तो शिमला मिर्च अगर आपके पास है तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, बट मेरे पास नहीं था। अब यहाँ पे मैं पनीर को भी इसी के साथ, प्याज के साथ अच्छे से मैरिनेट कर लूँगी। एक एक करके पनीर के टुकड़ों को मैं यहाँ पे डाल रही हूँ और इसे भी हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, हल्के हाथों से मिक्स कीजिएगा, नहीं तो पनीर आपके टूट जाएंगे।
तो अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो पनीर और प्याज मैरिनेट हो चुका है हमारा। इसे अब हम साइड में रख देंगे। इधर अब हम ग्रेवी पे चलते हैं। तो ये ग्रेवी हमारी पक चुकी है। अब इसे अब हम एक प्लेट में निकालेंगे। इस ग्रेवी में से ये तेज़ पत्ते को हम पहले निकाल कर हटा देंगे और बाकी सब चीज़ों को को हम मिक्सी जार में डालकर इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेज़ पत्ते को निकाल दिया है और सारी ग्रेवी को एक प्लेट में निकालूँगी ठंडा करने के लिए। तो अब इसे अब हम मिक्सी जार में डालेंगे और इसका हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल स्मूथ बनाना है दोस्तों इसका पेस्ट, दरदरा नहीं बनाना है। तो बिल्कुल स्मूथ इसे हम पीस लेंगे। तो ये देखिए अब इसका हम हम पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए पेस्ट हमारा बनकर रेडी है। ये देखिए कितना स्मूथ बनाया है। इसे और स्मूथ करने के लिए आप चाहे तो इसे मोटे दाने वाले छन्नी से छान सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे छान नहीं रही हूँ। अब उसी कढ़ाई में मैं यहाँ पे मूंगफली का तेल डाला दो चम्मच, दो चम्मच देसी घी डाला मैंने यहाँ पे। और जो हमने पेस्ट बनाया था ग्रेवी के लिए वो अब हम इसमें डालेंगे और अच्छे से इसे अब हम भूनेंगे। तो अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। ये देखिए अब यहाँ पे मैं घर की मलाई तीन चम्मच लिया है, उसे अच्छे से फेंट लिया और इसमें डाला, डाल दिया है मैंने तीन चम्मच मलाई। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर वाला हमारा ग्रेवी बना है, बहुत ही टेस्टी बनेगी आपकी सब्जी दोस्तों। यकीन मानिए paneer lababdar बिल्कुल रेस्टोरेंट भी फेल हो जाएगा इसके आगे। अब हम दूसरी तरफ एक तवा चढ़ाएंगे, आप चाहे तो एक पैन में भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ तवे पे कर रही हूँ। तो थोड़ा सा मूंगफली का तेल डाला मैंने तवे पे, चारों तरफ फैला लिया है। अब इसमें हम पनीर को हल्का सा फ्राई करेंगे। तो एक एक करके हम पनीर रखेंगे और हल्का सा इसे हम फ्राई कर लेंगे पनीर को।
तो एक तरफ से पनीर हमारा फ्राई हो चुका है, इसे अब हम पलट देंगे। तो ध्यान से पलटिएगा दोस्तों, पनीर टूटने का डर रहेगा, तो हल्के हाथों से ही कीजिएगा। देखिए मैंने चारों तरफ से उलट पलट कर अच्छे से पनीर को फ्राई कर लिया है। अब इसे अब हम निकाल लेंगे। अब इसी तवे पे हमने जो प्याज में प्याज को मैरिनेट करके रखा था, वो भी अब इस पे हम हल्का सा भून लेंगे या फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो आंच को तेज़ ही रखना है और अच्छे से प्याज को भी हम इसे में भून लेंगे। ये देखिए, तो प्याज भी भून चुका, उसे निकाल दिया। अभी ग्रेवी पे आते हैं। ग्रेवी में मैंने यहाँ पे नमक डाला स्वाद अनुसार, अच्छे से मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा चीनी डाल रही हूँ, जो टमाटर के खटास को कम करेगा। तो थोड़ा सा चीनी डाला और अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने यहाँ पे। आप चाहे तो शहद भी का भी यूज कर सकते हैं। अब जो हमने फ्राई करके पनीर और प्याज को रखा था, वो अब इसमें हम डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमारा paneer lababdar बनकर तैयार है। इससे हम थोड़ा सा इसमें हम और पनीर तोड़ के डालेंगे ऊपर से। तो ये देखिए paneer lababdar बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, ढाबे स्टाइल जो भी कहिए, बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। इसे आप किसी खास मौके पे बना सकते हैं। ऐसे भी अगर आपको रेस्टोरेंट वाला खाना खाने का मन करे तो आप इसे बनाकर ट्राई कीजिए ज़रूर। इसे मैंने कसूरी मेथी से गार्निश किया है। ऊपर से थोड़ा सा मैं पनीर टुकड़ों तोड़कर डालूंगी। आप चाहे तो मलाई से भी गार्निश कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं पनीर से गार्निश कर रही हूँ। तो ये देखिए paneer lababdar बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगेगा दोस्तों, यकीन मानिए। एक बार बनाना बनता है दोस्तों, एक बार ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये paneer lababdar की रेसिपी कैसी लगी। तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए दोस्तों, बच्चों बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आएगा, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा यह paneer lababdar की सब्ज़ी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।